है है आग कर फिर से तो चलिए आजकी वीडियो बतातीए हूं आपको आजकी वीडियों में आपके साथ मेरे सारी कलेक्श व्यक्ष्यं मेरे साड़ियां तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पयले तो यह और्गिकायजर बैग है इसे मैंने अपने साड़े सारे पेटिकोट और ब्लाउज रख दी हैं डाल के ताकि बाद में मुझे प्रॉब्लम ना हो पहले मैं रखती थी साड़ियों के बीच में लेकिन अब मेरे को लगता है कि यह वाला मेथड भी अच्छा है अलग से रख दो क्यूंकि मैंने मिक्स एंड मैच कर पहनना होता है जैसे गोल्डन के साथ रेड साड़ी के साथ गोल्डन कभी रेड नहीं पहनती तो फिर दर-दर से निकालने पड़ते हैं तो इसमें सारे सामने है तो कुछ मेरे पास अंस्टिच ब्लाउज भी हैं जिनके साथ मैंने अलग से कप्ड़ा लेके बनवाये थे तो यह यहां पर मैंने बाकी सारे बलाउज रखे हैं आपने आपने ऑललाइन मंगवायय थे जो यह कुछ बनवाय हैं वह भी ज拐 ब्लाउजवे कोट रखे हैं। आंपने कुछ पार्टी बेडि मेरには यह रखे हैं। ए हैं तो यह होगी मेरी ब्लाज और मेरे पैटिकोट इसके यह मेरे पास तीन साल से है यह मेरे मदरी लॉने मुझे दी ती करवा चोत पे तो अभी तक मैंने स्टिच नहीं करवाई है यह पर मैं करवाऊंगी इसको जरूर स्टिच तो यह इस पड़ी हुई है एक और साडी मेरे पास यह मुझे गिफ्ट मिली थी यहली साडी है जो मेरे पास है अंस्टिच अभी और साडी दिखाती हूं आपको वन बैवन तो वीडियो अची लगे तो लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को और प्लेलिस्ट में और वीडियो भी है वो भी चेक कर लेना वन बैवन सबसे पहले स्टार्ट करत है और जब पहनी हो तब मैं इसको ऐरन करवाने देती हूं बाहर दोपी को तो यह साडी अब भी तक एक बार भी नहीं पहनी है जब से मैंने यह ली हुई है पर मैं पहनूंगी इसको अब आगे किसी मेरेज पार्टी वे दूसरी साडी जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं यह भी मेरी शादी की साडी है जो मैरिज के टाइम पे दाज एंड वरी होता न जो पड़ता है उसमें और यह मेरी फेवरेट फेवरेट साडी है और मैंने इसको बहुत लगाया है और यह इतनी हेवी साडी है आप विश्वास नहीं करोगे पर एक चीज़ बहुत इसको भी मैंने उल्टा करके रखा हुआ है तया लगा के क्योंकि आपको बता है स्टोन वक बीड़ खराब नहीं होता इस वज़ा से पर बड़ी भारी है यार यह वली साडी तो यह सिल्क में थी तैन दोनों साड़ियां यह जो थी वो सिल्क में थी और यह भी तीसरी जो ह हम बिल्कुल ही नहीं लगाते है उसको बड़े शोग से ले थी पर अब लगा ही नहीं और और कलेक्शन आ जाती है हम लोग नहीं वाली लगाना शूरू कर देते हैं तो फैशन आता जाता रहता है तो यह चीज़ें जो होती है वो पूरी lifetime के लिए होती है तो चलो आपको दिखाती हूं नेक्स्ट साड़ी कोंसी है अब इसके बाद जो मैंने दिखाऊंगी आपको तो नेक्स साड़ी में आपको दिखाऊंगी नेक्स साड़ी है मेरी ये वाली साड़ी ये भी मेरी शादी के टाइम पर साड़ी राली गई थी सिल्क में है ये भी साड़ी आप द अब इसके बाद दिखाती हूँ आपको next ये कुछ paper silk kind of होता ही है actually यहां कला केंदर की जो लगती है ना exhibition वहाँ से ये साड़ियां ली हुई है साड़ी ये भी मेरी शादी की साड़ी है शादी के वक डाली गी थी मुझे मम्मी वली तरफ से तो ये भी एक और साड़ी ये मैंने बहुत लगाई है साड़ी हर साड़ी के साथ अपनी अपनी memory ये साड़ी मेरी मदरी नलो ने मुझे दी थी ये मेरे इनलाज वाली तरफ से मुझे पड़ी थी साड़ी जब मेरी शादी हुई थी और बहुत beautiful साड़ी है ये भी silk में है साड़ी और order देखो आफिस का कितना प्यार है ये साड़ी मैंने तीन-चार बार लगाई हुई ये school में लगाई है school के functions में तो बहुत beautiful साड़ी है plain साड़ी है और मैं साड़ी की बहुत die-hard lover हूँ मिरको साड़ी बहुत पसंद है suits कम पसंद है मुझे तो ये एक और साड़ी है mustard color में बहुत सुन्दर साड़ी ये भी ये बहुत सिल्क में है ये बहुत बार और कश्मीरी कुछ embroidery अगर आप इसके नीचे देखे तो हुई है और बहुत सुन्दर साड़ी है ये इसको लगा के कुछ पिच्चर भी है शायद मैंने शेयर की होंगी अगर आप लोग मेरे इंस्टा पे गनेक्टिर हो तो नेक्स्ट है ये ये भी सिल्की साड़ी है शादी पर जो साड़ियां पढ़ती है आपको बहुता है सारी सिल्की होती है तो ये भी सिल्की साड़ी है ये मेरे इनलोस वाली तरफ से मुझे पढ़ी थी साड़ी और बहुत प्यारा पीकॉक ब्लू इश्क्रीम कुछ कलर है य बुरा यूनीक कलर है यह और बहुत लाइट वेट साडी है सिल्क में है लेकिन हमक साडी में हम लाइफ साड़ी भी मैंने लगाई हुई है और सेफटी पीन वगेरा कहीं लगी होगी आगली मैं साड़ी हों की प्लीट्स बनाकर रखती हूँ तो होस्ता इसकी भी बनी पड़ी होगी तो बस ही वह वाली साड़ी है मेरी यह भी मेरे इन-लॉस की तरफ से मुझे मिली थी शादी के व मेरे और यह साड़ी मैंने पहनी भी है इसको पहन के इंस्टा पर मैंने बहुत फोड़ोग्राफ्स टाली हूए तो यह भी कुछ उसमें थी खादी सिल्क में है यह वली साड़ी जो है शायद शिफॉन में या मुझे नहीं पता ही क्या है कश्मीरी बॉर्डर है इसमें पर नहीं सोचा मैंने तो रेड कर्ण बॉटिफुल कलर आपको बता है यह साड़ी की भी मैंने बहुत फोडोग्राफ्स टाली होईए इंस्टा में भी सिल्क में है साड़ी बहुत बॉर्ड़ कलर में यहां पर पता नहीं पो कलर कैसा रहा है पर रोयल ब्लु कलर में है यह बहुत अच्छी लगती है और यह बड़ी आपकी प्लीट्स को ना स्टेबिल्टी देती है और बड़ी अच्छी लुक लगती है और आप अच्छी लगते हो उसको पहन के स्मार्ट लूक आती है बहुत जादा यह कुछ दिफ्रेंट सब ब्लू है ब्लू भी नहीं है ग्रीन भी नहीं है ओके एक और इसको ब्लाउज मैं ने स्टिच नहीं करवाया है इसको मैं गोल्डन ब्लाउज के साथ पैनती हूं आलाइन मंगवाया था बहुत समार्ट लूक आती यह साड़ी की भी उसके बाद यह यह साडी मेरी सबसे फेड़िट साडी है और यह मैं कभी किसी को नि दूँगी यह साडी यह साडी मेरी मदरीलो ने मुझे दी थी और बहुत बिरफुल है यह कश्मीरी सिलिक में है साडी और आपको फ्लॉर्स देखकर ही पता लग रहोगा इसकी ब्लाक और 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 अ इसका ब्लावुज मैंने कुछ स्टिच किया हुआ था अगर आपको यादो मेरी इंस्टा पर आप लोगर नहीं हो तो करेक्ट हो जाओ यार मुड़स्ट के नाम से तो वहां यह साडी मैंने पैनी हुई है और यह मैंने और मेरे हस्बन ने ली थी ट्रेड फेर में हम एक ब ली थी तो कैसे लग रही है वीडियो आपको तो गाइस मैंने यह भी साडी ली थी अभी रिसेंटली अगर आप देखो तो यह हमारे स्कूल में आय थे देने के लिए जी हाँ यह साडी है आपको लग रहोगा कि यह 3C क्या है यह साडी है यह उपर से इसकी और यह नीचे दिजाइन है मैंने इसको भी किया नहीं है फिनिश करूंगी इसको फिर पहनूंगी फोटोग्राफ जलूद शेयर करूंगी आपनों के साथ एक लिए ली थी मैंने एक और साडी ली थी मैंने वह है यह आप सोचो क्या हालत की हुई है इसकी यार अलमीरा में फैंकी हुई तो अब भी तो सोचा की सेट करूंगी दूसरी साडी यह है यह बड़ी अच्छी है बेसिक भी ब्लाक मैंने इस लिए क्यूंगी मैं पस ब्लाक ब्लाउस जो है वह बड़ा स्मार्ट सा आ ऑनलाइन मगा था मैंने तो मुझ लगा था उसके साथ इसकी लुक और जाथा अच इसले ली क्यूंकि मैं बस ब्लाउस आपको बताया भी ब्लास अब ब्लाउस के साथ बड़ी अच्छी लगी साडी ठीक है तो यह थी मेरी साडी कलेक्शन जो मैंने आपके साथ अभी शेयर की इसके इलावा और भी ड्रेसेस हैं जो मिशादी पे लगाते हैं घर के किसी बं अगर आपको पता नहीं हो फॉल कैसे लगाते हैं तो मैंने एक वीडियो अल्री शेयर की हुई है मेरे चाल पर बहुत पहले पिछले साल साडी पर फॉल कैसे लगाते है उसमें रेट कलर की साडी मैंने फॉल लगाए तो आप वीडियो ज़ूर देखना मैं उसका यहां का शेयर नहीं करूंगी दुबारा फॉल लगाने वाली वीडियो तो अभी मैं पस फाइब अंस्टिच साडियां हो गई एक यह वाली पतलो यह जो तीन आपको मैंने अभी दिखाई और जो दो पहले दिखाई आपको कोनसी वाले एक यह वाली दिखाई यह मेरे को गिफ्ट अगर वीडियो ची लगी तो लॉड़ करना और मेरे चल को सब्क्राइब करना और मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट पर आपको और भी बहुत सारे वीडियो मेलेंगी और आप लोग क्या कर रहे है अभी छुटियों में यह जो चुटियों पड़ी है तो बताओ हम लोग तो बड कोई टीचिंग क्यों नहीं चूज करता तो बस वो करना है उसके बाद अपने दोनों चैनल के लिए वीडियो प्रिपेर कर रही हूं मूर डस्ट के लिए और साइंसे इंसाइड के लिए वीडियो प्रिपेर होती है वो वीडियो प्रिपेर होने के बाद आज बड़ी झाल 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 झाल